मारी हेतल वहू अने कोकीला वहू ब्यो नी ब्यो घरमा खूब राची बसी गई छे की सवसर पी क्या क्या बनाना वहुत अच्छी तरह से जानती है क्या अच्छी तो कबुतर की आवाज है यह आवाज कहां से आ रही है काकी जी वो छट से आ रही है छट से पर छट से यह आवाज इतनी साफ और सपष्ट कैसे सुनाई दे सकती है मुझे लगता है कि आवाज यही कहीं से आ रही है काकी जी शायद छट का दर्वाजा खुला रह गया काकी जी ऐसा ही हुआओगा मॉम हम अब बता रहे थे कि किंजल आज दिनर पे आने वाली है हाँ मैंने बोला तो है लेकिन एक बार फोन करके पूछना पड़ेगा वो लोग आ रहे हैं या नहीं ठीक यह तो सपश्ट कबुतर के आवाज है और यहीं कहीं से आ रही है काकी जी मतलब छट का दर्वाजा पक्का खुला है मैं अभी बंद गर के आती हूँ हाँ हे क्रिश्ट भगवान यह राशी भी एकदम ला परवा है उसे छट का दर्वाजा ठीक से बंद करना चाहिए था कही कबुतर घर के अंदर ना आ गया अभाल दिखिरा अरे आज तो करभा खेलवानो टेम चे अभी जाए अभी जाए एक सिकन्द भी अरे वो सब छोड़ना इदरा क्या हो फई अरे मैं लगपती बन गई मुझे दस लाख रुपह की लाट्री लग गई आपको लोट्री के टिकेट का नंबर लग गया हाँ मुझे लाट्री लग गई अरे मुझे अरे मुझे लाट्री जीत गई है दस लाख रुपह की लाट्री मैं लगपती बन गई हूँ लगपती अरे वाओ उर्मी बन लोट्री जित गई बहुत बहुत मुबारक हो अर्णेवाद थैंकू थैंकू फिर तो दावत हो नहीं चाहिए और वो भी इधर चाली में नहीं हाँ पांच सितार वाली होटल में हाँ पेशक पेशक मतलब दावत पेशक होगी पर ये हटल फटल मा नहीं हाँ इधर हमारे घर पर ही होगी अरे तम्हे निराजना हो खाना पाथ सितारा होटल सरीकाई होगा हाँ रातना जमानु पक्कू वही आज रात को हमें मा के आ जाना है डिनर के लिए अरे तु उसकी चिल्दा मत कर वह सब बैसा भालोंगी हाँ उर्मी बेन ठाकुर जी गरीवों की बाद जरूर सुनते है हाँ हाँ आज मेरी सुनी है कल आपकी भी सुनेगा हाँ उर्मी लाविन आपने बहुत दुख देखे तो ये जीत तो आपको मिलनी ही चाहिए थी हाँ आपको ठेंको अरे चाँ छाँ टिकित निकाला था सोचा था एक तो लगी जाएगी तो तो देखो एक तो लगी गई शृट शह बच्चू शृट अवाज मत करना पर्लाँ वो कागडी याज मेरा खून कर देगी पर्लोंश हाँ हाँ राशी एक मिनुट अब देखने ये खुद ही आपकर बैठ जाएगा है ये तो कहा रहा है राशी सौरी वो दर्वाजा मैंने ही खुला छोड़ दिया था जिसके अजसे नीचे नीचे तक कपुदर के आवाज आ रही थी कुछ मैं पुट है याँ भाई ये देख्खियें आपे पकड़के देख्खियेना बौत पुट है नहीं लाइए जिगाजी मुझे दीजे को चलो चलते अब आशी जिगर इस बात का ख्या रखना इस कबूतर को इस घर से जल्दी छोड़ना होगे अब लेकिन जीजू हम ठीक हो जाने पर हम इसे छोड़ देंगे ठीक इस बात का ख्या याजी जिए